Hey everybody, welcome to my channel Mind Booster. So guys, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे Fascism और ये Fascism टॉपिक है हमारा political science का, जो हमारा फर्स्ट पेपर है पॉलिटिकल थियरी उसका। So guys, what is Fascism? तो यहाँ पे डेफिनेशन कुछ अलग देकर है, मैं आपको कुछ और डेफिनेशन दिखा बताऊंगी। Okay, so Fascism is a form of far right authoritarian ultranationalism characterized by dictatorial power. So इतने, इतना जो हमने अभी पढ़े उसका मतलब ये होता है कि Fascism कैसा एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें ऑथोरिटेरियन होता है, जैसे कि पावर, सारी जो पावर होती है वो एक ही पर्सन के पास, एक ही रूलर के पास होती है। अल्ट्रा नेशनलिज्म, और अल्ट्रा नेशनलिज्म का मतलब होता है कि कोई भी एक स्टेट का या फिर कोई भी एक पर्सन का इंटरेस्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है, ना कि सबके ऊपर। Then ये एक डिक-, डिक्टोरियल पावर होता है, जैसे कि एक ही, जैसे डिक्टेटर मतलब वो अपने ही मर्ज़ी का करता है, उसको जो सही लगता है वो करता है, ना कि वो सबका सुन के एक डिसीजन लेता है। ओके, और फोर्सिबल सप्रेशन ऑफ अपोजिशन, और जो अपोजिशन, अपोजिशन होता है उसे फोर्सिबल सप्रेस किया जाता है ताकि वो उनके खिलाफ आवाज़ ना उठा पाए। And strong regimentation of society, और जो सोसाइटी है उसे भी स्ट्रांगली रेजिमेंट किया जाता है। And of the economy which came to be prominence in early twentieth century Europe. तो गाइस, आपने, आपको ये, अ, डेफिनेशन समझ में आ गई होंगी। ये एक कॉम्प्लिकेटेड, समवॉट कॉम्प्लिकेटेड डेफिनेशन है। मैं आपको सिंपली ये बताती हूँ कि Fascism में क्या होता है। जो पावर होती है, जैसे एक स्टेट है उसको जो चला रहा है, जो रूलर होता है वो रूलर के ऊपर ही, रूलर के पास ही सारी पावर होती है, वो सारे डिसीजंस लेता है, ना कि कोई, अ, कोई पीपल का कोई आइडिया वगैरह कुछ काम नहीं आता है, ना यूज़ किया जाता है। वो सिर्फ अपने मर्ज़ी से, अ, रूल्स लगाता है, सब कुछ करता है। और वो एक डिक्टेटर होता है, वो सिर्फ लोगों को बताता है कि ऐसा करना है, वैसा करना है, आपको ये रूल फॉलो करना है, आपको ऐसा करना है, सिर्फ वो डिक्टेट करता है। ओके, then आपने ये Fascism वर्ड सुना होगा। तो Fascism कहाँ पे एस्टैब्लिश हुआ था? Fascism हुआ था इटली में एस्टैब्लिश। ओके, और किसने किया था ये? ये किया था मुसोलिनी ने। ओके, देन अब हम देखेंगे कि ये जो बुक है इसमें क्या डेफिनेशन देकर है। The meaning of Fascism poses considerable difficulties owing to the fact that ideas characterizing Fascism are untidy and inchoate. तो जो आइडियाज़ है जो Fascism को कैरेक्टराइज कर रहे हैं वो अनटाइडी है, Then this are derive from a variety of sources and socio cultural tradition. तो ये कहाँ से डिवाइस डिराइव्ड हुआ है? ये बहुत सारे अलग अलग सोर्सेज से और सोशियो कल्चरल ट्रेडिशन से। So one does not find a classical text like Marx Das Kapital to authoritatively outline and delineate the central ideas of fascism. Moreover, fascism chemical indifference to intellectual honesty further contribute to the elusive additional categories that it portrays. Okay, तो आपको ये डेफिनेशन उतनी खास समझ में नहीं आएंगी, नहीं आई होंगी। सो जो गाइस मैंने आपको पहले डेफिनेशन बताई होंगी, बताई है, आपको वो समझ में आ गई होंगी। ओके, then सो जो फैसिस्ट है उस, वो, उसमें कुछ कोर आइडियाज़ है। पहला है इरैशनलिज्म। तो इरैशनलिज्म का मतलब ये होता है कि जो रैशनल आइडियाज़ होते हैं, कॉन्सेप्ट होते हैं, उससे अपोजिट चीज़ें होती है। Then second one is racialism. तो रेशियलिज्म में आता है कि जो रेसेस होती है उसके बिहाफ पे हम डिफरेंस जनरेट करते हैं। तो जैसे कि एग्जांपल है हिटलर का। तो हिटलर ने जो पीपल्स को कैटेगराइज किया था थ्री रेशियल कैटेगरीज में। पहला उन्होंने कहा था द कल्चर क्रिएटिंग रेस। तो जो रेस कौन क्रिएट करता है? कल्चर क्रिएट करता है, जैसे कि Aryans. The culture bearing race, culture क्या करता है? रेस को बियर करता है, जैसे कि स्लेव्स, ओरिएंटल्स, लास्ट लास्टियर्स। और third one is the culture destroying race, और कल्चर ही डिस्ट्रॉय करता है रेस को, जैसे कि ज्यूस, नेग्रोस एक्सेट्रा। ओके, then आता है स्टैटिज्म। स्टैटिज्म एक ऑथोरिटेरियन का ही एक फॉर्म होता है। ओके, then फिर आता है एलिटिज्म। एलिटिज्म होता है कि आपका एक, एक बिहेवियर होता है या फिर एक बिलीफ होता है कि जो कुछ लोगों को ही एक स्पेशल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, मतलब some people should treat in special way. Okay, तो गाइस मतलब आपको सबसे पहले तो ये जो भी हमने पढ़ा है स्टैटिज्म, एलिटिज्म, तो ये सबसे पहले ये होता क्या है आपको ये समझना है। ओके, then उसका जो आप डिटेल में आप खुद भी उसको लिख सकते हो। Then आता है absolute leadership. So absolute leadership में क्या है, जो नाजी जर्मनी है, जर्मनी में कौन, कौन सा फॉर्म चलता था गवर्नमेंट का? Nazi. So Nazi Germany invented such a slogan as leader is a party, the party is the leader. तो उन्होंने क्या स्लोगन बनाया था कि जो लीडर वो लीडर है वो पार्टी है और जो पार्टी है वही लीडर है। And the leader knows the goal and the direction, और वो जो लीडर है उसको गोल्स भी पता है और डायरेक्शन भी पता है। The position of the leader was so invincible that Germany came to be known as the Führer state. तो जर्मनी को कैसा स्टेट बताया गया था? फ्यूचरर और लीडर स्टेट।
तो ये है हमारा स्टेटमेंट, जो स्लोगन जो इन्वेंट किया था जर्मनी ने। Okay, this was the highest mark of political absolutism. Then he never sleeps with close eyes, that he never sleeps with close eyes, तो वो कब आंखें बंद करके कभी नहीं सोया। He reads our innermost thoughts, he knows everything, he is a pride and honour of the nation. Okay, so guys, I hope so कि आपको fascism का मतलब समझ में आया होगा। और हमने शॉर्टली कुछ टॉपिक्स देखे और सिर्फ हमने जो डेफिनेशंस वगैरह वो समझा है, हम लोगों ने कोई भी डिटेल स्टडी नहीं की है। इफ़ तो अगर आपको कोई डिटेल्स नॉलेज चाहिए तो आप, अ, मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। And if you like the video then please subscribe my channel and also hit the bell icon and share, share with your friends. So bye bye, take care, see you in the next video.